तो आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं जो कि आपको हज़ार रुपये Rajya Rashi के रूप में मिलता है, तो उसके लिए कुछ कार्य आपको हर महीने करने पड़ते हैं। अगर आप उन काम को नहीं करते हैं तो आपको हज़ार रुपये नहीं दिया जाता है, आपका हज़ार rupya salary के रूप में जो मिलता है वो काट लिया जाता है। तो मैं full detail के साथ बताने वाला हूं कि ये सात जो काम है जिसके लिए आपको हज़ार रुपया दिया जाता है, तो इन सातों काम को verify कौन करता है, कौन इसको अनुशंसित करता है, क्या BCM करता है या anm करती है या फिर कोई और इंसान करता है या फिर ये सब मिलके करते हैं। तो full detail के साथ बताने वाला हूँ, तो वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहना। तो इन सात कामों में से चार काम आपकी anm verify करती है और मात्र तीन काम जो है जो कि हॉस्पिटल के माध्यम से होता है, उन तीन कामों को आपका BCM verify करता है। तो अब मैं बता देता हूं कि वो कौन से चार काम हैं जो कि आपकी anm verify करती है और वो कौन से तीन काम हैं जो आपके BCM verify करते हैं। तो पहला नंबर वाला जो है वो आपकी anm verify करती है, क्योंकि इसमें टीकाकरण से रिलेटेड है, नब्बे प्रतिशत बच्चों का टीकाकरण करवाने चाहिए। तो पहला वाला आपका anm verify करती है। दूसरा है कि साठ प्रतिशत बच्चों का घर का दौरा गृह भ्रमण होना चाहिए, तो ये भी आपकी anm verify करती है। तीसरा ऑप्शन है कि साठ प्रतिशत गर्भवतियों का प्रसव पूर्व चार जांच होने चाहिए, तो ये भी आपकी anm verify करती है। चौथे नंबर पे जो ऑप्शन है कि साठ प्रतिशत गर्भवती महिलाओं का प्रसव हॉस्पिटल में होना चाहिए, तो देखिए ये हॉस्पिटल से रिलेटेड है, तो ये चौथा नंबर वाला आपके BCM verify करते हैं। पांचवें नंबर पे है ये है कि अंतरा का इंजेक्शन हॉस्पिटल में लगवाने वाले, मतलब इसमें पांचवें नंबर वाला हॉस्पिटल वाला है। अगर हॉस्पिटल में अंतरा का इंजेक्शन लगता है तो इसका verify BCM करते हैं पांचवें नंबर वाला। सिक्स नंबर मतलब छठे नंबर पे दिया है कि प्रत्येक माह आशा दिवस में जो कि आशा का मीटिंग होता है उसमें हर महीने उपस्थित होने वाला जो ऑप्शन है ये है छठा नंबर। ये वाला आपके हॉस्पिटल में ही मीटिंग होता है, इसलिए इसका क्रेडिट जाता है आपके BCM को। तो सिक्स नंबर वाला जो काम है ये आपके BCM verify करते हैं। सातवें नंबर पे जो दिया है ये भी अंतरा वाला ही है, लेकिन ये अंतरा अगर आप अपने टीकाकरण स्थल पर अपने anm के पास किसी औरत को अंतरा लगवाते हैं, शादीशुदा औरत को, तो इसका अगर आप report भेजते हैं तो इसका verify आपकी anm करती है। तो अब आपको बता देता हूँ, पहला, दूसरा, तीसरा और सातवां नंबर वाला जो काम है ये चारों काम आपकी anm verify करती है, क्योंकि anm के आईडी में ये चारों का report जाता है।
और चौथा, पांचवा और छठा, ये तीनों काम आपके BCM verify करते हैं, क्योंकि ये तीनों का अगर आप report भेजते हैं तो ये तीनों का report आपके BCM के आईडी में जाता है Ashwin app में। तो अब आपको पता चल गया कि अगर इन सभी में अगर आप टिक मारते हैं और आपका अस्वीकृत मतलब रिजेक्ट कर देता है तो आपको पता चल जाएगा कि किसने रिजेक्ट मारा है, BCM ने मारा है या फिर anm ने मारा है। जो मारेगा उसके पास जाकर के आप कंप्लेन कर सकते हैं कि आपने आखिर वो रिजेक्ट क्यों मारा जब मैंने वो काम किया है। तो अब मैं बता देता हूं कि हज़ार रुपये जो आपको मिलते हैं, इन सात कामों में से कम से कम चार काम आपको हर महीने करने पड़ते हैं। इन सातों में से किसी भी चार काम को आप करते हैं और टिक मारते हैं, टिक मारने के बाद जब verify होता है, अगर चार काम अनुशंसित हो जाता है, बाकी सब रिजेक्ट भी हो जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इनमें से इन सातों काम में से चार काम अनुशंसित मतलब verify होनी चाहिए, एक्सेप्टेड होनी चाहिए। चार काम आपके अनुशंसित हो जाएंगे तो आपको हज़ार रुपये मिल जाएंगे। लेकिन अगर मात्र तीन काम verify होंगे, तीन ही काम अगर अनुशंसित होंगे तो आपको पैसा नहीं मिलेगा। कम से कम चार काम verify मतलब अनुशंसित होने चाहिए। जब आपके चार काम अनुशंसित हो जाते हैं, एक्सेप्ट हो जाते हैं, सही होते हैं, तो आपको हज़ार रुपये मिल जाते हैं। तो I hope कि आपको हर एक चीज़ समझ में आ गया होगा। अगर और भी कुछ जानकारी चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं।